राहुल दान्धी इस देश का नंबर प्रथम आतंगबादी है राहुल दान्धी इस देश का नंबर प्रथम आतंगबादी है क्योंकि वो इस देश को डिवाइडेंट रूल अंग्रेज मर गए ओलाद छोड़ गए तो इनका न तो कोई धरम है न यह साई धरम है बाबा थे मुसलिम बाप फिर क्रिस्चन हो गए क्रिस्चन की से साधी करी तो न यह मुसलमान रहे न हिंदू रहे न क्रिस्चन रहे न सिख हुए यह तो ऐसी पांचमी जाती बन गई है यह इनको किसी के साथ कोई सरोकार नहीं है, हिंदुस्तान से इनको कोई लेना देना नहीं है, हिंदुस्तान को लुटे रे के रूप में लुटने के लिए आए इटली से लोग। तो इसलिए यह नंबर एक आतकबादी है। चिंग्यारी लगाने के लिए पहले मुस्लमों की कोशिश की उनको यूज़ करने की अब नहीं हुआ, अब बिलकुल बाॉडर पे सिख है। भई देश की रक्षा वो करते हैं, उनको साबोटाज करने की कोशिश की है। और जो देश के सबसे बड़े वांटेड हैं, जो राहूल गान्दी ने बिया है, वो ही वो पहले देते थे। अब उन्होंने सेपरिस ग्रोप हैं जो सबसे जो माहर हैं, बंब, बंदू, गोला भूली, हर टाइम मारने की कोशिश करते हैं, उडाने की कोशिश करते हैं, जहाजों को, ट्रेन को, रोड को, जब वो लोग राहूल गान्दी की स्पोर्ट में आगे, आप अंदाजा लाल गा लिजिए, राहूल गान्दी खुद देश के नंबर वन टेरस्ट, अगर किसी क मेरी ख्याल से किस पे अनाम होना चाहिए पकड़ने के लिए, जब देश का सबसे बड़ा दुश्मन जो, जिसको अलानना चाहिए अजन्सीज को, वो आज राहूल गान्दी हैं। तो गद्दारी करा लो, मैं कहना चाहता हूँ विट्टू भूल गए, जब इंद्रा गान्दी, जो उसकी दादी है, राहूल गान्दी की, उनका सरीर छलनी हुआ था, आतंकवादी की पीड़ा, क्या होती है, उस आदमी ने छेला है, जिसके पिता के टुकड़े हुए, द जब सर्दार बेट सिंग शहीद हुए थे, तो उसके बाद इसी परियुए, उन्होंने आदनी राहूल गान्दी को टिरोरिस्ट खा है, उन पर केस होनी चाहिए, मान हाने का केस होना चाहिए, और इनको बोलते हैं हिंदुस्तानी नहीं है, विट्टू जी अगर इस लगा का बयान करते हैं, तो आप पर कांग्रेस पार्टी को केस करके आप उस जेल के सलाकों के पीछे बेजना चाहिए.